गुद मॉनिंग स्टूटेंट आज हम क्लास से किंड जीके में चप्टे 26 पढ़ेंगे यह हमारा वीडियो नंबर टू है चप्टे 26 में देखो हम साइंस क्यूज के बारे में पढ़ेंगे साइंस की जो कुश्चन्स है उनके बारे में हम पढ़ेंगे आप देखो टिक ता कर आइस से क्या बनता है क्या बनाता है आइस क्या बनाती है या इस से क्या बनता है ऑप्षण या तीन ऑप्षण है आप देखिए ऑप्षण ए आइरन ऑप्षण बी वूल ऑप्षण सी वाटर तीन ऑप्षण में से हमें एक ऑप्षण सही है तो आइस से क्या बनता है वाट का निशान लगाया है second question आप देखिए what does a caterpillar turn into इसमें भी option देखो तीन दे रहाखे है option a spider option b frog option c butterfly तो इसमें option c जो है वो right है इसमें आएगा butterfly थर्ड कुशन देखिए आप what are clouds made of clouds जो बादल होते हैं वो क्या बनाते हैं option a cotton option b smoke option c water तो clouds से क्या बनता है बादलों से क्या बनता है water पानी बनता है तो option c पर हमने right का निशान लगाया next आप देखो question number four देखिए four how many colors are there in the rainbow की rainbow जो होते हैं उसमें कितने colors होते हैं rainbow में कितने colors होते हैं यहां देखो option a five option b seven option c nine तो rainbow में कितने color होते हैं seven तो option b पर हमने right का निशान लगाया है question number five आप देखिए what does a carnivore animals eat carnivore होता है मासाहरी कि मासाहरी पश्चु जो होते हैं carnivore मासाहरी पश्चु जो होते हैं वो क्या खाते हैं option a plants option b other animals option c both both है नहीं या तो दोनों खाते हैं या इन में से एक option राइट है तो मासाहरी पश्चु carnivore animals जो है वो क्या खाते हैं वो other animals यहां option b जो है वो right है इस पर हमने right का निशान लगाया है next आप देखो six which gas is used by plant for preparing their food कि कौनसी gas जो है plants पोधे पोधे जो है कौनसी gas से भोजन बनाते हैं इसमें जो फ्रॉग जो होता है उसका small छोटा जो होता है उसका small छोटा जो होता है उसे क्या कहते हैं option a cup option b pony option c tadpole ठीके न फ्रॉग का जो छोटा रूप होता है उसे क्या कहते हैं उसे tadpole कहते हैं तो यह option c पर हमने right का निशान लगाया है आप देखो next what is a shark शार्क क्या है तो शार्क क्या है देखो यह option a flowers option b plant option c c animal तो शार्क जो है शार्क फिश को कहते हैं तो शार्क जो है वो c animal है समुद्र में रहने वाला जानवर तो शार्क c animal है इसलिए option c पर हमने right का निशान लगाया है आज हमने साइन्स क्यूज कंप्लीट की है आपको यह साइन्स क्यूज अपनी बुक में फिल करनी है और इसे आपको अपनी नोट बुक में करना है और लर्न करना है थैंक्यू